तीन मई 2023 से Manipur जल रहा है और प्रधानमंत्री दुनिया के अलग अलग देशों में जाते हैं, प्रवचन देते हैं, पर Manipur जाने के लिए उन्होंने समय नहीं निकाला है। ये बड़ी अजीब सी बात है और मैं समझता हूं भारत के इतिहास में पहली बार है एक राज्य में इतना संकट है, दर्द है, पीड़ा है और प्रधानमंत्री वहां नहीं गए हों। तो हमारी पहली मांग तो ये है, हम मांग करते आ रहे हैं कि प्रधानमंत्री समय निकालें और जल्द से जल्द हो सके पार्लियामेंट के सत्र के शुरू के शुरुआत के पहले, 25 नवंबर के पहले जल्द से जल्द एक दो दिन के लिए Manipur जाएं, Manipur के राजनीतिक दलों से मिले, नेताओं से मिले, सामाजिक संस्थाओं से मिले, रिलीफ कैंप में जाएं, जहां साठ हजार लोग से भी ज्यादा आज रिलीफ कैंप में हैं। तो ये हमारी पहली मांग है। दूसरी मांग जो हमारे पीसीसी अध्यक्ष ने आपके सामने रखा है कि फौरन प्रधानमंत्री एक ऑल पार्टी डेलीगेशन, Manipur के ऑल पार्टी डेलीगेशन से मिले, समझे क्या-क्या हो रहा है। अभी न केवल Congress एमएलए बल्कि बीजेपी के एमएलए के घर को भी जलाया जा रहा है। ये पहली बार हो रहा है। तो ये हमारी दूसरी मांग है कि एक सर्वदलीय बैठक बुलाई जाए Manipur के नेताओं के साथ, राष्ट्रीय पार्टी है उनके नेताओं के साथ। आज तक Manipur के, के विषय में सर्वदलीय बैठक नहीं बुलाई गई है। तो यह हमारी दूसरी मांग है। तीसरी मांग क्या है? 31 जुलाई 2024 से, 31 जुलाई 2024 से Manipur में पूर्णकालिक राज्यपाल नहीं है, फुल टाइम गवर्नर नहीं है 31 जुलाई 2024 से। उसके पहले एक प्रतिष्ठित आदिवासी महिला राज्यपाल थी, उनको 18 महीने के अंदर ही हटाया गया। क्यों हटाया गया?
और आज भी फुल टाइम गवर्नर, पूर्णकालिक राज्यपाल नहीं है Manipur में। और हम मांग करते हैं कि फौरन जल्द से जल्द एक पूर्णकालिक राज्यपाल नियुक्त किया जाए। हालांकि ये प्रतिष्ठित आदिवासी महिला जो राज्यपाल थी, उनको हटाना इनकी मानसिकता को दर्शाता है। हमारी चौथी मांग यह है कि पिछले 18 महीने से ये बिल्कुल साफ हो गया है कि प्रधानमंत्री ने गृहमंत्री पर सब छोड़ दिया है, यानी कि Manipur को आउटसोर्स कर दिया है गृहमंत्री को। तो ये अजीब सी जुगलबंदी, गृहमंत्री, केंद्रीय गृहमंत्री और Manipur के नाकाम मुख्यमंत्री, इनके बीच में जुगलबंदी क्या है? क्यों केंद्रीय गृह मंत्री लगातार Manipur के मुख्यमंत्री की विफलताओं को संज्ञान में नहीं लिया इन्होंने, इन्होंने नजरअंदाज किया है और Manipur के मुख्यमंत्री को बचाने में लगे हुए हैं। ये अजीब सी जुगलबंदी क्या है? केंद्रीय मुख्य, केंद्रीय गृह मंत्री और एक मुख्यमंत्री, राज्य के मुख्यमंत्री, जिनकी विफलताएं सब लोग जानते हैं, सब लोग पीड़ित हैं, सब लोग तंग आ चुके हैं, उन्हीं के पार्टी के कई विधायक इस्तीफा देने के लिए तैयार हैं, पर केंद्रीय गृह मंत्री उनको बचाने में लगे हुए हैं। ये क्यों? ये अजीब सी जुगलबंदी क्यों? इसके पीछे राज क्या है? क्यों खिसखिसा रहे हैं? क्यों पीछे हट रहे हैं गृह मंत्री मुख्यमंत्री को हटाने में? और पांचवी मांग हमारी जो ये है, और ये बार-बार उठते रहता है Manipur के संदर्भ में, अगर बीजेपी सरकार, अगर प्रधानमंत्री, गृहमंत्री ईमानदारी से ड्रग माफिया के खिलाफ लड़ाई लड़ना चाहते हैं तो सारे जो केस लंबित हैं हाईकोर्ट में, उन पर कार्रवाई क्यों नहीं कराते? उन, उन पर जो आगे कदम लेना है, अपील करना है, इन्वेस्टिगेट करना है, जो एफआईआर दर्ज हुआ है, अगर आप ईमानदारी से ड्रग माफिया के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करना चाहते हैं तो ये लंबित केस, जो लंबित केस है अदालतों में, उन पर कार्रवाई कीजिए, एनआईए का इस्तेमाल कीजिए, जांच संस्थाएं आपके हाथ में हैं, जो कार्रवाई करनी है कीजिए। क्यों आप इस पर कार्रवाई नहीं कर रहे हैं? कौन किसको संरक्षण दे रहा है, कौन किसको फायदा पहुंचा रहा है? ये सब सवाल उठते हैं।